सो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ best gaming laptops from ₹80,000 to ₹90,000। और जितने भी लैपटॉप्स मैं आपको बताऊंगा ना, वो लैपटॉप्स आपके सारे प्रोफेशनल वर्क कर सकते हैं, जैसे कि coding, animation, graphic designing, content creation और इसके अलावा भी जितने सारे प्रोफेशनल वर्क है जो कि मैं अभी बोल नहीं पाया, तो वो आप अपनी तरफ से ऐड कर लेना। सारे प्रोफेशनल वर्क ये सारे लैपटॉप्स कर सकते हैं। और ये चीज़ मैंने इसलिए पहले क्लियर कर दिया क्योंकि अक्सर मेरे पास ऐसे वीडियोस में कमेंट आते हैं कि क्या ये लैपटॉप कोडिंग कर सकता है, एनिमेशन कर सकता है, तो ये चीज़ मैंने आज पहले ही क्लियर कर दिया। और हाँ, मैंने ये जितने भी लिस्ट में लैपटॉप सेलेक्ट कर रहे हैं ना, ये कुछ इस तरह से सेलेक्ट करें कि आपकी भले ही नीड्स एंड प्रेफरेंस कुछ भी हो, इस लिस्ट में से आपको एक ना एक लैपटॉप तो अपने लिए जरूर पसंद आ ही जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में मैंने एक Alternative Laptops की भी लिस्ट डाल रखा है लिंक के साथ, तो वो बेसिकली इसलिए है, तो वो बस इसलिए है कि अगर जो लैपटॉप्स मैंने अपने इस वीडियो में बताया है, अगर उनमें से कोई भी लैपटॉप आपको आउट ऑफ स्टॉक मिलता है या फिर अचानक किसी भी लैपटॉप का प्राइस बहुत बढ़ जाता है, तो आप उस ऑल्टरनेटिव लिस्ट वाले लैपटॉप से भी लैपटॉप सेलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि वो लैपटॉप भी अच्छे थे इसलिए मैंने उस लिस्ट में डाला है। लेकिन अब वीडियो में मैं हर लैपटॉप को कवर नहीं कर सकता ना, क्योंकि उससे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो इसलिए आप वो ऑल्टरनेटिव लैपटॉप वाली लिस्ट भी चेक कर लेना, उसमें से भी आप अपना कोई भी लैपटॉप पसंद कर सकते हो। अब सबसे पहला लैपटॉप है यहाँ पर MSI Thin GF63 और इसका करंट प्राइस चल रहा है 79,990। और वहीं इसके स्पेसिफिकेशंस पर आ जाए तो इसमें आपको मिलता है i5-12450H, इसमें आपको 4 performance cores plus 4 efficient cores मिलते हैं और साथ में 16 थ्रेड्स है। GPU यहाँ पर RTX 4050 मिलता है 6 GB की VRAM के साथ और इसकी TGP 45 watts की है और इसमें आपको मक स्विच नहीं मिलता है। रैम यहाँ पर 16 GB की DDR4 3200 MHz वाली है, जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 64 GB तक। वैसे इस चीज के लिए मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन मोस्टली MSI के लैपटॉप्स में 64 GB तक रैम अपग्रेडेबल होती है, तो शायद इसकी भी होगी और नहीं भी होगी तो 32 GB तक तो फॉर श्योर अपग्रेडेबल है ही। डिस्प्ले यहाँ पर 15.6 इंच का एक फुल HD 144 Hz IPS level panel है। अब IPS level panel और IPS panel में कोई ऐसा खास डिफरेंस नहीं है, दोनों ऑलमोस्ट सेम से ही लगते हैं। वैसे टफ सीरीज में भी आपको IPS level panel ही मिलता है। स्टोरेज के लिए आपको 1 TB की SSD plus 256 GB की SSD मिलती है। बैटरी यहाँ पर 51 वाट आवर्स की है, जो कि आपको ऑन एवरेज भाई 2 to 3 hours का बैकअप दे देगी। साथ में रेड बैकलिट कीबोर्ड है और इस लैपटॉप के थर्मल्स अच्छे हैं, कोई भी थ्रॉटलिंग इश्यू इसमें नहीं है। अब सबसे ज्यादा गौर करने वाली बात यह है कि इस प्राइस में आपको इस लैपटॉप में RTX 4050 मिलता है। तो बेसिकली कॉस्ट कटिंग तो हुई है यहाँ पर लैपटॉप में, तभी आपको RTX 4050 इस प्राइस में मिल रहा है। तो कॉस्ट कटिंग सबसे पहले तो यही है कि RTX 4050 यहाँ पर आपको 45 वाट की TGP के साथ मिलता है। दूसरी कॉस्ट कटिंग यहाँ पर रैम की है, 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम मिलती है। और तीसरी कॉस्ट कटिंग यहाँ पर स्टोरेज में की गई है, क्योंकि यहाँ पर आपको ओनली 256 GB की SSD मिलती है और 1 TB की SSD मिलती है। अब देखो ओवरऑल ये लैपटॉप अच्छा है, यहाँ पर 45 वाट की TGP भले ही है, लेकिन ये किसी भी RTX 3050 वाले लैपटॉप से ऑन एवरेज आपको 10 to 15 FPS ज्यादा ही देता है। और ये बेसिकली MSI की थिन सीरीज का लैपटॉप है, आप इसके नाम में भी थिन देख ही सकते हो।
तो इसी वजह से ये किसी भी एक नॉर्मल गेमिंग लैपटॉप से थोड़ा सा पतला और लाइट वेट भी है। तो अगर आप लैपटॉप मेनली गेमिंग के लिए ही ले रहे हो तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस लैपटॉप को मत लेना, क्योंकि इसके GPU की TGP कम है। लेकिन अगर आपको एक लैपटॉप चाहिए अपने प्रोफेशनल वर्क प्लस गेमिंग के लिए तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि तब आप इस लैपटॉप को ले सकते हो। और वैसे इसी लैपटॉप का एक और वेरिएंट आपको मिलता है जिसका की प्राइस है 87,990 और इस वेरिएंट में आपको बस i7 12650H वाला CPU मिल जाता है और स्टोरेज के लिए यहाँ पर आपको ओनली 512 GB की SSD मिल जाती है। बाकी सारी चीजें दोनों ही वेरिएंट में बिल्कुल सेम है। और उससे भी बेटर यहाँ पर एक ये नेक्स्ट लैपटॉप है मेरे पास जो कि है Acer Nitro 5। इसका करंट प्राइस अभी चल रहा है 79,990 और इसके स्पेसिफिकेशंस पर आए तो उसमें आपको मिलता है लेटेस्ट Ryzen 7 7735HS जो कि 8 कोर्स प्लस 16 थ्रेड्स के साथ आता है। साथ में RTX 3050 है 95 वाट की TGP के साथ, प्लस आपको इसमें मक्स स्विच भी मिलता है। रैम भी यहाँ पर लेटेस्ट है 16 GB की DDR5 4800 MHz वाली, जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB। Display यहाँ पर एक 15.6 इंच का फुल HD 144 Hz IPS panel है और इसकी ब्राइटनेस भी काफी बढ़िया है 300 निट्स की, और 512 GB की जनरेशन 4 वाली SSD मिलती है। और इस लैपटॉप में आपको 2 SSD slots और 1 HDD slot मिलता है। साथ में 57 वाट आवर्स की बैटरी जो कि आपको ऑन एवरेज 2 आवर्स का बैकअप दे देगी और 4 जोन बैकलिट कीबोर्ड मिलता है जो कि फुली कस्टमाइजेबल है और इस लैपटॉप के थर्मल्स भी अच्छे हैं। तो इस प्राइस में ना ये एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है जिसको कि आप बिना किसी सेकंड थॉट के ले सकते हो। अब नेक्स्ट यहाँ पर Lenovo की बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च Lenovo LOQ series का लैपटॉप है जिसका कि अभी करंट प्राइस चल रहा है 78,990 और इसके स्पेसिफिकेशंस पर आ जाए तो इसमें आपको मिलता है i5 12450H। इसमें आपको 4 performance cores plus 4 efficient cores मिलते हैं, साथ में 12 थ्रेड्स है। और GPU यहाँ पर RTX 3050 मिलता है 6 GB की VRAM के साथ, जिसकी की TGP 95 watts की है और इसमें आपको मक्स स्विच भी मिलता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि RTX 3050 में 6 GB VRAM कैसे, इसमें तो 4 GB VRAM आती थी। तो मैं आपको बता दूं कि Nvidia ने अभी रिसेंटली RTX 3050 को रिफ्रेश किया है 6 GB VRAM के साथ, लेकिन बदले में अब इसकी बैंडविड्थ कम हो गई है, तो इसलिए अब ये 4 GB वाले RTX 3050 से थोड़ा बेटर परफॉर्म करता है, लेकिन RTX 3050 Ti से बस थोड़ा सा कम परफॉर्म करता है क्योंकि इसकी बैंडविड्थ बदले में कम हो गई है। और वहीं पर रैम इसमें 16 GB की DDR5 4800 MHz वाली है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB तक। डिस्प्ले यहाँ पर 15.6 इंच का एक फुल HD 144 Hz IPS panel है और इसमें आपको 350 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। इस सेगमेंट का सबसे ज्यादा ब्राइट डिस्प्ले है ये, क्योंकि इस सेगमेंट में आपको नॉर्मली ज्यादातर लैपटॉप्स में 250 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है और किसी किसी में 300 निट्स की भी मिलती है, लेकिन इसमें आपको 350 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। साथ में 512 GB की जनरेशन 4 वाली SSD है और 2 SSD slots भी मिलते हैं जिसमें से कि एक ऑक्यूपाइड है और एक एम्प्टी है। और 60 वाट आवर्स की बैटरी है जो कि आपको ऑन एवरेज वही 2 आवर्स का बैकअप दे देगी और मल्टी कलर बैकलिट कीबोर्ड इसमें आपको मिलता है और इस लैपटॉप के थर्मल्स भी अच्छे हैं। अब ओवरऑल इस प्राइस में ये एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप इस लैपटॉप को लेने का प्लान कर रहे हो तो इसमें बस 1000 रुपीज और ऐड करो और ये जो मैंने अभी Acer Nitro 5 बताया था ना वो ले लो, वो Acer Nitro 5 इससे थोड़ा बेटर है। और अगर आपको किसी वजह से वो Acer Nitro 5 पसंद नहीं आ रहा है या फिर Acer Nitro 5 आपको आउट ऑफ स्टॉक दिख रहा है तो फिर उस केस में आप इस लैपटॉप को ले सकते हो, फिर ये एक परफेक्ट ऑल्टरनेटिव है उस Acer Nitro 5 का। नेक्स्ट यहाँ पर MSI का ही एक और लैपटॉप है जो कि है MSI Sword 15। Currently इस लैपटॉप का प्राइस चल रहा है 83,990 और इसके स्पेसिफिकेशंस पर आए तो इसमें आपको मिलता है i5-12500H, जिसमें कि 4 performance cores plus 8 efficient cores है और 16 थ्रेड्स इसमें मिलते हैं। साथ में RTX 3050 मिलता है 60 वॉट की TGP के साथ और इस लैपटॉप में भी मक्स स्विच नहीं है। रैम यहाँ पर 16 GB की DDR4 3200 MHz वाली है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 64 GB। Display यहाँ पर वही 15.6 इंच का एक full HD 144 IPS level panel है जो कि आपको ऑन एवरेज वही 1 to 2 hours का बैकअप दे देगी। ब्लू बैकलाइट कीबोर्ड है और इस लैपटॉप की थर्मल्स भी अच्छे हैं। अब अगेन इस लैपटॉप की भी TGP जो है वो RTX 3050 की वो कम है, नॉर्मली 95 what की TGP है मैक्स RTX 3050 की, लेकिन इसमें आपको 60 वॉट्स की मिलती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि प्रॉपर गेमिंग करना हो तो फिर इस लैपटॉप को नहीं लेना, लेकिन अगर आपको एक ऐसा लैपटॉप चाहिए जिसका स्टोरेज ज्यादा हो तो आप ये ले सकते हो कि इसकी 1 TB की SSD आपको इसमें मिलती है। तो अगर आपको प्रोफेशनल वर्क प्लस गेमिंग दोनों करने वाला लैपटॉप चाहिए तो फिर आप इसको ले सकते हो। अब नेक्स्ट लैपटॉप है यहाँ पर Lenovo Legion 5 और करंटली इसका प्राइस चल रहा है 84,990। वहीं इसके स्पेसिफिकेशंस पर आ जाए तो इसमें आपको मिलता है Ryzen 7 5800H जो कि 8 कोर्स प्लस 16 थ्रेड्स के साथ आता है। साथ में RTX 3050 है 95 वॉट की TGP के साथ और इसमें आपको मक्स स्विच भी मिलता है। रैम यहाँ पर 16 GB की DDR4 3200 MHz वाली है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB तक और डिस्प्ले यहाँ पर 15.6 इंच का एक फुल HD 120 Hz IPS display मिलता है और इसमें आपको 512 GB की जनरेशन 4 वाली SSD मिलती है। साथ में एडिशनल SSD slot भी मिलता है स्टोरेज एक्सपेंड करने के लिए। 60 what hours की बैटरी है जो कि आपको ऑन एवरेज वही 1 to 2 hours का बैकअप दे देगी। साथ में multi coloured customizable backlit keyboard मिलता है और इस लैपटॉप के थर्मल्स भी बहुत अच्छे हैं। अब कंसिडरिंग the specifications आप बिल्कुल सही सोच रहे हो कि ये लैपटॉप थोड़ा सा तो ओवर प्राइस्ड है, लेकिन आप इसको भी इग्नोर नहीं कर सकते कि ये Lenovo की legion series का लैपटॉप है जो कि Lenovo की एक प्रीमियम सीरीज है, इसलिए यहाँ पर प्राइस भी थोड़ा सा प्रीमियम है। लेकिन उसके बदले में आपको इस लैपटॉप में बिल्कुल टॉप नॉच बिल्ड क्वालिटी मिलती है, टॉप नॉच थर्मल्स मिलते हैं और ओवरऑल ना ये एक बहुत ही परफेक्ट लैपटॉप है। मतलब legion के लैपटॉप के साथ ऐसा है कि अगर आपने एक Lenovo Legion series का लैपटॉप लिया है ना तो आपको 100% सेटिस्फैक्शन तो बिल्कुल गारंटीड है, क्योंकि इतने ही ज्यादा ये परफेक्ट होते हैं Lenovo Legion series के लैपटॉप्स। तो इतना ज्यादा परफेक्ट होने की वजह से ही आपको इस लैपटॉप में थोड़ा सा प्राइस यहाँ पर ज्यादा पे करना होता है। अब नेक्स्ट लैपटॉप है यहाँ पर Dell G15 और करंटली इसका प्राइस चल रहा है 84,990। वहीं इसके स्पेसिफिकेशंस पर आ जाए तो उसमें आपको मिलता है Ryzen 7 6800H, ये 8 कोर्स प्लस 16 थ्रेड्स का CPU है, साथ में RTX 3050 है 4 GB की VRAM के साथ और 95 वॉट की इसकी TGP है, प्लस इसमें आपको मक्स स्विच भी मिलता है।
16 GB की DDR5 4800 MHz की रैम है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB तक। 15.6 इंच का एक फुल HD 120 Hz WVA panel है 215 nits की ब्राइटनेस के साथ। साथ में 512 GB की जनरेशन 3 वाली SSD है और इसमें आपको SSD का बस एक सिंगल स्लॉट ही मिलता है। तो अगर आपको इसमें SSD upgrade करना है तो आपको जो पुरानी SSD लगी है ना उसको रिमूव करके दूसरी SSD लगाना पड़ेगा। 56 वाट आवर की बैटरी है, 2 आवर्स का बैकअप दे देगी ऑन एवरेज। और इसमें आपको ऑरेंज बैकलाइट कीबोर्ड मिलता है और इस लैपटॉप के थर्मल्स एवरेज है, कोई भी थ्रॉटलिंग इशू इसमें नहीं है। और हाँ, इस लैपटॉप में आपको MS Office pre installed मिलता है। नेक्स्ट है यहाँ पर Lenovo LOQ series का ही एक और वेरिएंट है और अभी ये कमिंग सून है, मतलब ये लॉन्च तो हो गया है लेकिन अभी बाय करने के लिए अवेलेबल नहीं हुआ है। तो हो सकता है जब तक आप ये वीडियो देख रहे हो तब तक ये लैपटॉप भी बाय करने के लिए अवेलेबल हो जाए। वैसे इसका जो प्राइस है वो है 87,990 और वहीं इसके स्पेसिफिकेशंस पर आ जाए तो इसमें आपको मिलता है Ryzen 7 7840HS जिसमें कि 8 कोर्स प्लस 16 थ्रेड्स मिलते हैं और इसमें भी आपको RTX 3050 मिलता है 6 GB VRAM के साथ। और इस 6 GB VRAM वाले RTX 3050 का क्या सीन है वो मैंने पिछले वाले Lenovo LOQ के टाइम पे बता दिया है। अगर आपने वो वाला पार्ट नहीं देखा है वीडियो का तो टाइम्स टाइम यूज करके वो वाला पार्ट देख लेना, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि इस RTX 3050 में 6 GB VRAM क्यों है। साथ में इसकी 95 वॉट की TGP है, प्लस इसमें आपको मग स्विच भी मिलता है। रैम यहाँ पर 16 GB की DDR5 5600 MHz वाली है। इस रेंज के बाकी लैपटॉप आपको 4800 MHz वाली DDR5 RAM दे रहे हैं, लेकिन ये लैपटॉप आपको 5600 MHz वाली DDR5 RAM दे रहा है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB तक। और 15.6 इंच का एक फुल HD 144 Hz IPS panel है। अगेन इसमें भी 350 nits की ब्राइटनेस है और 512 GB की जनरेशन 4 वाली SSD है और 2 SSD slots है और 60 वाट आवर्स की बैटरी है जो कि आपको वही ऑन एवरेज 2 आवर्स का बैकअप दे देगी। और इस लैपटॉप में भी आपको गुड थर्मल्स मिलते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है। अब नेक्स्ट लैपटॉप है यहाँ पर Asus ROG Strix G15 और इसका करंट प्राइस चल रहा है 89,990। और वैसे इसके दो वेरिएंट्स आते हैं, एक ये जो 89,990 वाला वेरिएंट है इसमें आपको 1 TB SSD मिलती है और इसका ये दूसरा वेरिएंट है जिसमें कि आपको 512 GB SSD मिलती है और इसका प्राइस है 90,990। तो खैर इसके स्पेसिफिकेशंस पर आ जाते हैं तो इसमें आपको मिलता है Ryzen 7 6800H, again 8 cores plus 16 threads का CPU है, साथ में RTX 3050 है 4 GB की VRAM के साथ, 95 वॉट की TGP है, प्लस इसमें आपको मग स्विच भी मिलता है। 16 GB की DDR5 4800 MHz वाली रैम है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB तक। 15.6 इंच का एक फुल HD 144 Hz IPS level का डिस्प्ले है जो कि 250 nits की ब्राइटनेस के साथ आता है। साथ में 512 GB की जनरेशन 3 वाली SSD है और इसमें भी आपको 2 SSD slots मिलते हैं। 90 वाट आवर्स की बैटरी है जो कि आपको 4 to 5 hours का बैकअप दे देगी और इसमें आपको मल्टी कलर्ड बैकलिट कीबोर्ड मिलता है जो कि फुली कस्टमाइजेबल है। और इस लैपटॉप के थर्मल्स एवरेज है और इसमें भी कोई थ्रॉटलिंग का इश्यू नहीं है। अब स्पेसिफिकेशंस देख के तो आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा कि ये वाला लैपटॉप भी थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड है, लेकिन अगेन ये भी Asus की ROG series का लैपटॉप है जो कि Asus की एक प्रीमियम सीरीज है, इसलिए यहाँ पर प्राइस थोड़ा सा प्रीमियम लिया जा रहा है। लेकिन बदले में आपको इस लैपटॉप में सभी चीजें बिल्कुल टॉप नॉच मिलती है, फिर आप चाहे वो लुक्स देखो, डिजाइन देखो, बिल्ड क्वालिटी देखो। और सबसे अच्छी बात की इस लैपटॉप में आपको 90 वाट आवर्स की बैटरी मिल रही है जो कि एक गेमिंग लैपटॉप के लिए ना बहुत सही चीज है। तो इसी वजह से थोड़ा सा इसमें आपको प्राइस प्रीमियम पे करना पड़ रहा है। और इसी प्राइस में एक और अच्छा लैपटॉप मिलता है जो कि है Asus TUF Gaming A15 2022, और इसका करंट प्राइस चल रहा है 83,990। और इसका एक और वेरिएंट आता है जिसका की प्राइस 82,000 था, अभी ये आउट ऑफ स्टॉक इसलिए यहाँ पर प्राइस नहीं दिख रहा है। और जहां तक कि मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है कि इस लैपटॉप का भी प्रोडक्शन बंद हो गया है, तो इसलिए शायद ही कभी ये लैपटॉप आपको वापस स्टॉक में दिखे। लेकिन अगर आपको कहीं ऑफलाइन ये स्टॉक में मिल जाता है या फिर आने वाले टाइम में प्रोडक्शन फिर से स्टार्ट हो गई ये लैपटॉप मिलता है ना, तो ये एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है, क्योंकि इसके आप स्पेसिफिकेशंस देख ही सकते हो। इस प्राइस में ये स्पेसिफिकेशन बहुत सही है, क्योंकि इसमें आपको 1 TB SSD वाला वेरिएंट भी मिलता है और इस लैपटॉप में 90 वॉट आवर्स की बैटरी है जो कि आपको ऑन एवरेज 5 to 6 hours का बैकअप दे देगी। अब गेमिंग लैपटॉप में इतना अच्छा बैटरी बैकअप मिलना ना बहुत सही चीज है, मतलब बहुत अच्छी बात है। तो कभी अगर आपको ये लैपटॉप मिल जाता है तो फिर अंडर 85,000 ये तो एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है। तो अगर आपको कभी ये लैपटॉप मिल जाता है ना तो बिल्कुल इसको ले लेना, ये एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है। तो ये थे 8 best gaming laptops from rupees 80,000 to 90,000। और अगर आपको किसी और प्राइस रेंज में best gaming laptops का वीडियो चाहिए हो तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपके लिए वो वीडियो लेकर आ जाऊंगा। और बाकी वीडियो के लिए कोई भी सजेशन हो तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। और फिर मिलूंगा आपसे ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।